Hello everyone, इस लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं हमारे chapter light reflection and refraction का एक नया टॉपिक जो कि है spherical Lenses. तो बच्चों, जैसे कि आपको पता है, हमने स्टार्ट किया था स्फेरिकल मिरर्स के साथ, फिर हमने Refraction पढ़ा, Refraction के बाद हमने सॉरी Reflection पढ़ा था हमने स्फेरिकल मिरर्स में, और फिर इसके बाद में हमने uh, अपने कुछ प्रीवियस लेक्चर्स में Refraction को भी कर दिया है कंप्लीट। तो दो जो मेजर टॉपिक्स थे हमारे इस चैप्टर के, एक क्या स्फेरिकल मिरर्स, उनसे होता है क्या Reflection, और दूसरा मेजर जो टॉपिक था वो था अपना Refraction, तो वो भी हमने कवर कर लिया है। और जो लास्ट मेजर टॉपिक जो बचा है हमारे इस चैप्टर का वो है spherical Lenses, तो उस टॉपिक को आज हम इस लेक्चर में स्टार्ट करने वाले हैं। तो इस लेक्चर का बच्चों मैं आपको टारगेट बता देती हूँ। सबसे पहले तो हम समझेंगे लेंस, कि लेंस क्या होता है, फिर spherical Lenses क्या होते हैं, और फिर इसके बाद में कंपोनेंट्स ऑफ spherical Lenses. जैसे कि हमने स्फेरिकल मिरर पढ़ा था बच्चों, उसमें भी हमने कुछ उसके कंपोनेंट्स पढ़े थे कि प्रिंसिपल एक्सिस होती है, सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है, पोल होता है, तमाम सारी चीज़ें हमने स्फेरिकल मिरर्स के बारे में पढ़ी थी। उसी तरह से कुछ कंपोनेंट्स होते हैं spherical Lenses के भी, ठीक है। तो आज सबसे पहले तो हम लेंसेज समझेंगे क्या होते हैं, spherical Lenses समझेंगे क्या होते हैं, और spherical Lenses के कंपोनेंट्स भी समझने की कोशिश करेंगे। तो टारगेट हो गया है फिक्स आज के इस लेक्चर का, तो हम लेक्चर भी कर देते हैं start. So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहां पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलने वाले हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज लेने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है बच्चों। क्यों? क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट करते हैं आज का हमारा लेक्चर, जो कि बेस्ड होगा spherical Lenses पे। तो भाई इस लेक्चर की स्टार्ट हम करते हैं, इस लेक्चर को हम स्टार्ट करते हैं एक सवाल के साथ। अब आप बोलोगे कि मैम पढ़ाया है नहीं और सवाल पूछने शुरू कर दिए, कोई बात नहीं, मुझे पता है कि आपको इन सवालों के जवाब पता है, बस हम क्या कर रहे हैं उनको रिवाइज कर रहे हैं। तो कोई ऐसी अनोखी चीज़ नहीं है कि मैंने आपको पढ़ाई नहीं और अब मैं आपसे पूछ रही हूँ, आपको पता है वो चीज़, बस मैं आपको उन चीज़ों को रिवाइज करा रही हूँ, ठीक है, आपके अंदर से बाहर निकलवा रही हूँ बेसिकली। तो देखो, हमने जब स्फेरिकल मिरर्स पढ़े थे तो मैंने वहाँ पे आपको एक सवाल पूछा था कि हमारे घरों में जो आईने लगे रहते हैं, मिरर्स लगे रहते हैं वो, और जो ग्लास डोर होते हैं ऑफिस में या you know malls वगैरह में, शॉप्स में, बाहर कहीं, या आपके घर में भी हो सकता है ग्लास डोर लगे हुए हों, तो उन मिरर्स और ग्लास डोर में फ़र्क क्या होता है? दोनों ही चीज़ें कांच की ही बनी हैं, दोनों ही चीज़ें ग्लास की बनी हैं, लेकिन आईने में आप अपना Reflection देख पाते हो, आप अपने आप को देख पाते हो। लेकिन अगर हम बात करें ग्लास डोर की, तो ग्लास डोर में के सामने जब आप जाओगे तो आप खुद को नहीं देख पाओगे। ग्लास डोर के जो पीछे होगा इंसान या कोई सामान जो भी कुछ होगा उसके पीछे, वो आपको दिख जाएगा। तो फ़र्क कहाँ होता है?
बने तो दोनों ग्लास के ही हैं, लेकिन क्यों एक चीज़ में हम अपने आप को देख पाते हैं और दूसरी चीज़ में नहीं? तो मैंने आपको उसका जवाब बताया था क्या कि वहाँ पे जो मिरर्स होते हैं, जो आईने लगे होते हैं हमारे घर में, वो कैसे होते हैं? पॉलिश्ड होते हैं, उनके पीछे पॉलिशिंग होती है। किसकी होती है? सिल्वर पॉलिशिंग होती है। क्यों? क्योंकि जो हमारा सिल्वर होता है ना बच्चों, वो 95 टू 98% तक उस पर आने वाली जो लाइट है उसको वो क्या कर देता है? रिफ्लेक्ट कर देता है, बाय बाय बोल देता है कि चले जाओ यहाँ से, हमारे पास मत आओ। ठीक है, तो ये मिरर का केस हुआ कि मिरर में हम अपने आप को क्यों देख पा रहे हैं, क्योंकि उस पर स्ट्राइक करने वाली जो इंसिडेंट रेज है उसको वो कर देता है रिफ्लेक्ट, और जब वो रिफ्लेक्टेड रेज हमारी आंखों तक पहुंचती है तो हम अपने आप को देख पाते हैं। लेकिन ग्लास डोर के केस में क्या हो रहा था कि कोई पॉलिशिंग नहीं थी, यानी कि इंसिडेंट रेज को रिफ्लेक्ट करने वाला वहां पे कोई नहीं था। तो क्या होगा, तो हमारी जो लाइट होगी ना बच्चों, वो उस ग्लास डोर पे, सपोज ये क्या है, ग्लास डोर है, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे क्या हुआ है, एक इंसिडेंट रे इंसिडेंट हुई है। तो क्या होगा, जब भाई यहाँ पे कोई रोकने वाला नहीं होगा तो क्या हो जाएगा, हमारी जो इंसिडेंट रे होगी वो ग्लास के थ्रू बाहर निकल जाएगी, यानी कि वो ग्लास को ट्रेवल कर लेगी, ग्लास की जो भी थिकनेस होगी उसको ट्रेवल करके ग्लास के बाहर निकल जाएगी। ठीक है, तो ये बेसिक डिफरेंस हो गया क्या, मिरर में और एक ग्लास डोर में, कि भाई मिरर में पॉलिशिंग होती है, ग्लास डोर में नहीं होता। मिरर की मिरर में पॉलिशिंग होने के कारण क्या होती है, जो लाइट रेज होती हैं वो रिफ्लेक्ट हो जाती हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं हो पाता, लाइट रेज यहाँ पे बाहर ही चली जाती हैं, वापस नहीं आएंगी, बाउंस बैक नहीं होंगी। अब मेरा आपसे सवाल ये है कि क्या ये जो ग्लास डोर है, चलो ग्लास डोर तो बहुत बड़ा हो गया, हम एक रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब की बात करते हैं, जो हमने Refraction के केस में पढ़ा था, रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब, जिसमें हमने दो रिफ्रैक्शंस पढ़े थे, एंगल ऑफ इंसिडेंस को एंगल ऑफ इमरजेंस से इक्वेट किया था, बराबर किया था, उसी वाली ग्लास स्लैब को हम ले लेते हैं, रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब। अब मेरा आपसे सवाल ये है कि क्या ये रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब एक लेंस है? मिरर तो नहीं है, ये तो हम you know ठप्पे के साथ कह सकते हैं कि हाँ ग्लास स्लैब हमारी मिरर नहीं है। क्यों? क्योंकि भाई यहाँ पे कोई रिफ्लेक्शन नहीं हो रहा है। क्यों? यहाँ पे पॉलिशिंग नहीं है भाई, रिफ्लेक्शन नहीं हो रहा है, लेकिन रिफ्रैक्शन तो हो रहा है। तो क्या मेरी glass slab, rectangular glass slab एक लेंस है? सबसे पहले तो लेंस ही समझो, spherical Lenses तो समझ लेंगे, लेंस समझो। तो क्या मेरी रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब एक लेंस है? आंसर है बिल्कुल भी नहीं। ये रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब लेंस नहीं है, लेकिन रिफ्रैक्शन तो हो रहा है यहाँ पे, तो फिर क्यों नहीं हो सकता ये लेंस? क्योंकि भाई लेंस क्या होता है, लेंस बच्चों एक ट्रांसपेरेंट रिफ्रैक्टिंग मटेरियल होता है जिसका एटलीस्ट एक सरफेस कैसा हो, कर्व्ड हो या फिर स्फेरिकल हो।
मेरी बात को अच्छे से समझो। लेंस की मैंने आपको डेफिनेशन क्या बताई है, क्या होता है लेंस? तो लेंस एक ट्रांसपेरेंट रिफ्रैक्टिंग मटेरियल होता है, यानी कि एक ट्रांसपेरेंट मटेरियल जो कि क्या कर सके, रिफ्रैक्शन कर सके, लाइट को अपने से पास होने दे। तो एक ऐसा ट्रांसपेरेंट रिफ्रैक्टिंग मटेरियल जिसके पास एटलीस्ट कम से कम एक सरफेस कैसा हो, कर्व्ड हो, ठीक है, कम से कम एक सरफेस कैसा हो, कर्व्ड हो या फिर स्फेरिकल हो, उसे हम कहते हैं लेंस। और ये जो अगर हम बात करें हमारे रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब की, तो क्या कहीं से कहीं तक इस ग्लास स्लैब के पास कोई कर्व्ड सरफेस था? बिल्कुल भी नहीं था। ये तो बिल्कुल ही प्लेन है। जो हमारी रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब है उसका तो हर सरफेस कैसा है, बढ़िया प्लेन है। प्लेन नहीं है, प्लेन है तो मतलब क्या हुआ, कर्व नहीं है। कर्व नहीं है तो मतलब क्या हुआ, ये लेंस नहीं है। हमारी जो रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब है बच्चों वो लेंस नहीं है। क्यों? क्योंकि उसके पास कोई भी कर्व्ड सरफेस नहीं है। तो यहाँ से हमने लेंस की एक डेफिनेशन समझ में आ गई कि लेंस होता क्या है। तो कोई भी एक ट्रांसपेरेंट रिफ्रैक्टिंग मटेरियल, रिफ्रैक्टिंग क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि ऐसा मटेरियल, ट्रांसपेरेंट मटेरियल जो अपने आप से लाइट को पास होने दे, तो एक ऐसा ट्रांसपेरेंट रिफ्रैक्टिंग मटेरियल जिसके पास एटलीस्ट कैसा हो, एक कर्व हो, एक सरफेस कैसा हो, कर्व्ड हो या स्फेरिकल सरफेस हो, उसी को हम कहते हैं लेंस। अब मैं आपसे अगर पूछूं कि बच्चों कितने टाइप के लेंस होते हैं, तो आप बोलोगे मैम दो टाइप के, एक होता है कॉनकेव और एक होता है कॉन्वेक्स। बिल्कुल भी नहीं, ये सही बात है कि एक कॉनकेव लेंस होता है और एक कॉन्वेक्स लेंस होता है, और यही दोनों आपके सिलेबस में है। लेकिन टाइप्स ऑफ लेंसेज सिर्फ इन्हीं दोनों तक नहीं होते हैं, छह टाइप के, ठीक है, छह टाइप के लेंसेज होते हैं। सबसे पहले तो हम बात करते हैं कहाँ से, एक रेक्टेंगुलर स्लैब से ही स्टार्ट करते हैं। तो मैंने आपको बताया कि रेक्टेंगुलर स्लैब एक लेंस नहीं है, क्यों? क्योंकि इसके पास कर्व्ड सरफेस नहीं है। कोई बात नहीं यार, इतनी सी चीज़ के लिए बेचारों को लेंस ही मानना छोड़ देंगे क्या भाई? रिफ्रैक्शन तो ये बहुत अच्छा शो करती है, तो बस एक चीज़ के लिए कि इसके पास कर्व्ड सरफेस नहीं है, इसको हमने लेंस ही नहीं माना। तो एक काम करते हैं, इसको हम इसको इसको हम एक कर्व्ड सरफेस दे देते हैं। तो हमने क्या किया भाई, ये बनाया हमने क्या, आधा रेक्टेंगुलर स्लैब, और इसको हमने दे दिया एक कर्व्ड सरफेस। अब बन गया ये लेंस, है ना? क्यों? क्योंकि इस ग्लास स्लैब के पास अब एक कर्व्ड सरफेस आ गया, और ये ट्रांसपेरेंट भी है, ये रिफ्रैक्टिंग मटेरियल भी है, सारी प्रॉपर्टीज है लेंस की, तो लेंस इसको बोल देते हैं। लेकिन अब मैंने आपको बोला टोटल छह टाइप के लेंस होते हैं, तो इन सभी छह टाइप के लेंसेज के कोई ना कोई नाम होने चाहिए, वरना आप उनको आ, कैसे बोलोगे कि आप किस लेंस की बात कर रहे हो, कि आपके जो चश्मे हैं उसमें किस तरह के लेंस काम आ रहे हैं, जो टेलीस्कोप है उसमें किस तरह के लेंस काम आ रहे हैं, कोई ना कोई लेंस का नाम तो होना चाहिए। तो एक काम करते हैं, इस लेंस को भी नाम हम दे देते हैं। क्या दे सकते हैं भाई? एक सरफेस है इसका प्लेन, तो दूसरा कैसा है, कर्व्ड, तो इसे हम क्या बोल देते हैं, इसे हम बोल देते हैं प्लेनो, ठीक है, प्लेनो तो बोल रहे हैं, लेकिन ये कौन सा होगा, ये वाला कर्व्ड सरफेस, ये आप देख रहे होगे कि बाहर की तरफ निकला हुआ है। बाहर की तरफ निकलने वाले सरफेस को हम क्या कहते हैं बच्चों, कर्व को हम क्या बोलते हैं, कॉन्वेक्स। तो इसका नाम हम बोलते हैं क्या, प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है। इस लेंस का हमने क्या नाम दिया, इसको हमने नाम दिया प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस। प्लेनो क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि एक सरफेस इसका प्लेन है। कॉन्वेक्स क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि जो दूसरा कर्व्ड सरफेस है, ठीक है, वो कैसा है, बाहर की तरफ निकला हुआ है, बल्जिंग आउट है, तो इसलिए इसको हमने नाम दे दिया प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस। सिमिलरली अगर मैं एक और रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब लूं और उसमें भी एक कुछ इस तरीके का कर्व्ड सरफेस बना दूं तो ये भी लेंस कहलाया जाएगा। क्यों? क्योंकि इसके पास भी कर्व्ड सरफेस तो है ही, भले ही कैसा है, अंदर की तरफ है, लेकिन है तो ना। तो इसको भी हमने बोला क्या, ये भी है क्या, एक टाइप का लेंस। नामकरण इसका भी करते हैं, क्या नाम होगा, इसका नाम होगा प्लेनो कॉन्केव लेंस, है ना। क्यों? क्योंकि एक सरफेस प्लेन था और दूसरा कैसा था, दूसरा था थोड़ा सा कर्व। कैसा कर्व था, अंदर की तरफ कर्व था, तो प्लेनो कॉन्केव और ये प्लेनो कॉन्वेक्स। अब एक काम करते हैं, अब इस ग्लास स्लैब को, ग्लास स्लैब का अभी तक हम सिर्फ एक ही सरफेस कर्व बना रहे थे, अब दोनों बना देते हैं, ठीक है। दोनों कैसा, तो कुछ इस तरीके का बना देते हैं, ठीक है। दोनों तरह से कैसा हो रहा है, ये बाहर की तरफ निकल रहा है, यानी कि अब हमने इस ग्लास स्लैब के दोनों ही सरफेस को क्या कर दिया है, कर्व कर दिया है। कर्व भी कैसा किया है, आउटवर्ड, बाहर की तरफ कर्व किया है। तो इसको हम क्या नाम दे देते हैं, इसको हम नाम देते हैं बच्चों डबल कॉन्वेक्स लेंस। अब अगर आप बाहर की तरफ इसको कर्व कर सकते हो दोनों सरफेस को, तो अंदर की तरफ भी कर सकते हो। तो ये देखो, ये कर दिया मैंने क्या, ग्लास स्लैब के दोनों ही सरफेसेस को अंदर की तरफ कर्व। तो अब मैं इसको क्या नाम दूंगी, अब मैं इसको नाम दूंगी डबल कॉन्केव। समझ में आ रहा है ना, इसको मैं क्या नाम दूंगी, डबल कॉन्केव। डबल डबल मैं क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि अब जो है दोनों सरफेसेस, इसके पास दो सरफेसेस कैसे हो गए हैं, कॉन्वेक्स वाले हो गए हैं, यानी कि दो सरफेसेस कर्व्ड सरफेसेस बाहर की तरफ कर्व्ड हैं, इसलिए मैंने नाम दिया डबल कॉन्वेक्स। इसको मैंने डबल कॉन्केव क्यों बोला, क्योंकि इस पर्टिकुलर ट्रांसपेरेंट मटेरियल के क्या हो रहे हैं, दोनों सरफेसेस अंदर की तरफ कर्व्ड हैं, इसलिए मैंने इसको डबल कॉन्केव बोला, ठीक है। अब हमने चार टाइप के तो लेंस पढ़ लिए हैं, दो और बचे हैं। अभी हमने प्लेन और कर्व्ड का कॉम्बिनेशन देख लिया है ना, दो एक जैसे कर्व का कॉम्बिनेशन देख लिया। अब हम एक काम करते हैं, अब हम दो डिफरेंट कर्व्ड सरफेसेस का कॉम्बिनेशन देखते हैं। एक हम लेते हैं कौन सा, एक हम लेते हैं कुछ इस तरह से, ये रहा क्या, एक कर्व जो कि बाहर की तरफ निकला हुआ है, यानी कि कैसा है, कॉन्वेक्स है, ठीक है। और दूसरा कैसा है, दूसरा कर्व कुछ इस तरीके का है जो कि अंदर की तरफ है। एक कर्व बाहर की तरफ है तो दूसरा कर्व कैसा है, अंदर की तरफ है। इसको भी मैं क्या नाम दूंगी, इसको मैं नाम दूंगी कॉन्वेक्सो कॉनकेव लेंस। क्यों? क्योंकि इस ट्रांसपेरेंट मटेरियल का एक सरफेस कैसा है, बाहर की तरफ कर्व्ड है, यानी कि कॉन्वेक्स है, और दूसरा कर्व्ड सरफेस कैसा है, अंदर की तरफ कर्व्ड है, तो कॉन्वेक्सो कॉनकेव लेंस। सिमिलरली अगर मैं इसको उल्टा कर दूं तो एक सरफेस जो है बाहर की तरफ कर्व्ड है और एक सरफेस कैसा है, अंदर की तरफ कर्व्ड है। तो अब मैं इसको क्या नाम दे सकती हूँ, इसको मैं बोल सकती हूँ कौन सा, कॉनकेवो कॉन्वेक्स लेंस। तो भाई अब मैं थोड़ा सा साइड हो जाती हूँ, सारे छहों के छहों लेंसेज को आप देख लो क्या उनका शेप होता है। स्टार्ट किया था हमने एक सवाल से कि मिरर और एक ग्लास डोर या एक ग्लास स्लैब के बीच में डिफरेंस क्या होता है, पॉलिशिंग का डिफरेंस होता है। जो मिरर है उसके ऊपर पॉलिशिंग होती है जिसके कारण लाइट वहां से रिफ्लेक्ट हो जाती हैं, लेकिन जो ग्लास है वहां पे पॉलिशिंग नहीं होती है, जिसके कारण जो ग्लास है वो अपने आप से लाइट को पास होने देती है, यानी कि रिफ्रैक्शन होने देती है। तो एक रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब लेंस क्यों नहीं है? क्योंकि लेंस की डेफिनेशन क्या होती है बच्चों, कि लेंस क्या होता है, एक ऐसा ट्रांसपेरेंट रिफ्रैक्टिंग मटेरियल होता है, यानी कि एक ऐसा ट्रांसपेरेंट मटेरियल जो कि लाइट को अपने आप से कैसे होने दे, रिफ्रैक्ट होने दे। तो लेंस क्या है, एक ऐसा ट्रांसपेरेंट रिफ्रैक्टिंग मटेरियल है जो कि क्या करता है, जिसके पास एटलीस्ट एक सरफेस कैसी हो, कर्व्ड हो, यानी कि स्फेरिकल हो। तो हमने क्या किया, इस रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब को एक सब, सबसे पहले हमने इसका एक सरफेस जो है ना कर्व किया। वो कर्व कैसा था, बाहर की तरफ था, और हमने इसको नाम दे दिया क्या, प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस। फिर हमने दूसरा सरफेस क्या किया है, उसका एक सरफेस हमारे रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब का अंदर की तरफ कर्व कर दिया है, तो इसका नाम पड़ जाएगा क्या, प्लेनो कॉन्केव लेंस। फिर हमने क्या किया, इस रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब का के दोनों सरफेसेस को हमने बाहर की तरफ कर्व कर दिया, तो यहाँ पे इसका नाम क्या पड़ जाएगा, डबल कॉन्वेक्स। इस केस में क्या हुआ था, रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब के जो दो सरफेस है उसको अंदर की तरफ कर्व कर दिया, तो क्या नाम पड़ गया इसका, डबल कॉन्केव। अब हम दो टाइप के कॉम्बिनेशंस और बचे थे, क्या किया हमने, यहाँ पे हमने एक सरफेस को बाहर की तरफ कर्व किया, एक सरफेस को अंदर की तरफ, तो इसका नाम पड़ गया क्या, कॉन्वेक्सो कॉन्केव। यहाँ पे क्या किया था, ये वाले सरफेस को अब अंदर की तरफ कन्वर्ट कर दिया, कर्व कर दिया, और ये वाला जो सरफेस था उसको बाहर की तरफ कर दिया, तो इसका नाम क्या पड़ जाएगा बच्चों, कॉन्केवो कॉन्वेक्स लेंस।
ये पूरे क्या हैं, छह टाइप के लेंस होते हैं। तो अब अगर कोई आपसे पूछे कि भाई लेंस कितने टाइप के होते हैं, तो इसको ये मत बोला कि दो टाइप के होते हैं, एक हो गया कॉन्केव और एक हो गया कॉन्वेक्स। वो भी टाइप के लेंस होते हैं, ये दिख रहा है आपको, लेकिन टोटल कितने टाइप के लेंस होते हैं, छह टाइप के लेंस होते हैं। और अब ये जो double concave double convex lens है ना, इन्हीं दोनों को आपको पढ़ना है। तो चिंता की बात नहीं है कि बाप रे छह टाइप के लेंस है, कितना सारा पढ़ना पड़ेगा, कोई ज़रूरत नहीं ज़्यादा पढ़ने की। क्यों? क्योंकि हमारे सिलेबस में सिर्फ ये दो लेंसेज ही हैं, एक है डबल कॉन्वेक्स और एक है डबल कॉन्केव, ठीक है। और बार बार डबल डबल लिखने से कोई फ़ायदा नहीं है। हमको पता है कि कॉन्वेक्स लेंस कैसा होगा, जिसके दोनों सरफेसेस कैसे हों, बाहर की तरफ कर्व्ड हो। कॉन्केव कैसा होगा, जिसके दोनों सरफेस अंदर की तरफ कर्व्ड हो। तो ये डबल डबल लिखने को कोई फ़ायदा नहीं होता, वो तो मैंने आपको समझाने के लिए लिख दिया। इनको सिंपली कैसे बोला जाता है, इनको सिंपली बोला जाता है concave lens and convex lens, ठीक है। तो हमारे सिलेबस में हमको सिर्फ ये दोनों लेंसेज पढ़ने हैं। बाकी लेंसेज के बारे में मैंने आपको बताया इसलिए क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि भाई कितने टाइप के लेंसेज होते हैं। आ गई आपको सबको बात समझ में? I hope ये चीज़ क्लियर हो गई होगी आपको। अब सवाल ये उठता है कि क्या कभी लेंसेज को हमने देखा है, या कोई ऐसी चीज़ है जिससे अभी अभी बिल्कुल हमारा सामना हो रहा है? बिल्कुल भी नहीं। लेंसेज हम सबने देखे हैं कहीं ना कहीं, जैसे कि मैग्नीफाइंग जो ग्लास वगैरह होता है, जब हमें किसी आ, कोई चीज़ लिखी हुई किसी पेपर पे, ठीक है, वो बहुत बारीक लिखी हुई है, ठीक है, तो उसको आप मैग्नीफाइंग ग्लास लगा करके देखते हो। मैग्नीफाइंग ग्लास लगाने से फ़ायदा क्या होता है, वो जो उसमें जो अक्षर लिखे होते हैं, अल्फ़ाबेट्स जो लिखे होते हैं, वो बड़े दिखाई देने लगते हैं। तो ये मैग्नीफाइंग ग्लास क्या है भाई, उसमें भी लेंस लगा हुआ है। अब कौन सा लेंस लगा है वो हम देख लेंगे। मैं आपको बस इतना बता रही हूँ कि लेंसेज आप कहाँ कहाँ देख सकते हो या आप ऑलरेडी देख चुके हो, मैं बस आपको रिवाइज करवा रही हूँ। फिर इसके बाद में स्पेक्टिकल्स, हमारे चश्मिश बच्चे, जो भी बच्चे चश्मा लगाते हैं उनको तो पता ही है, अगर वो देख पा रहे हैं प्रॉपरली तो वो कैसे देख पा रहे हैं भाई, लेंसेज के कारण देख पा रहे हैं, ठीक है। चलो ये दोनों चीज़ आपको समझ में आई। और कहाँ कहाँ हमने लेंसेज देखे हैं टेलीस्कोप में। यार जब मैं आपको कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर के मैं आपको एप्लीकेशंस बता रही थी, उस समय मैंने आपको बताया था कि किस तरह से एक कॉन्केव मिरर लगाने से क्या होता है, कोई भी सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट जिसको आप देख रहे हो उससे निकलने वाली पैरेलल रेस क्या आएंगी, कॉन्केव मिरर पे पड़ेंगी और एक पर्टिकुलर पॉइंट पे आकर के कन्वर्ज हो जाएंगी, यानी कि फोकस पे आकर के कन्वर्ज हो जाएंगी। फोकस पे लगा होता है क्या, एक सेकेंडरी मिरर जो कि जितनी भी रिफ्लेक्टेड रेज हैं उनको कहाँ भेजता है, आई पीस की तरफ भेजता है, जहाँ से आप देख रहे होते हो। आई पीस पे क्या लगा होता है बच्चों, एक लेंस लगा होता है। लेंस क्या करता है, उन सभी रिफ्लेक्टेड रेज को जो आ रही है सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट से, उनको वो क्या कर देता है, डाइवर्ज कर देता है, यानी कि एनलार्ज कर देता है। इसीलिए आसमान में जो भी आप सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट को दिख रहे हो, देख रहे होते हो, उसकी आपको एक एनलार्ज्ड इमेज दिखाई पड़ती है। कैसे दिखाई पड़ती है? क्योंकि भाई हमारे टेलीस्कोप में लगा होता है एक लेंस, ठीक है। सिमिलरली माइक्रोस्कोप, माइक्रोस्कोप तो भैया बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप जब हायर क्लासेस में जाओगे, हो सकता है आप में से बहुत से बच्चों को स्कूल्स में माइक्रोस्कोप के अंडर स्लाइड्स वगैरह दिखा दी गई हो, या अगर नहीं दिखाई है तो इलेवन ट्वेल्थ में तो दिखा ही देंगे। तो माइक्रोस्कोप का तो भैया बहुत ही आज के ज़माने में you know बहुत ही यूज़फुल है। जितने भी हमारे medical you know examination test वगैरह जो होते हैं वो इन्हीं माइक्रोस्कोप के बदौलत होते हैं। ये नहीं होंगे ना तो जितने भी टेस्ट वगैरह होते हैं, ब्लड टेस्ट ले लो चाहे कोई भी टेस्ट ले लो, वो पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। माइक्रोस्कोप में भी क्या लगे होते हैं भाई, लेंसेज लगे होते हैं, जो कि किसी भी माइन्यूट से माइन्यूट चीज़ को, जो भी हमारे बॉडी का माइन्यूट से माइन्यूट सेल होता है, उसकी भी एक एनलार्ज्ड इमेज दे देते हैं। तो ये कुछ जगह है, ये कुछ चीज़ें हैं जहाँ पे आपने आ, हो सकता है आप, आपने इन सभी चीज़ों को यूज़ किया हो, लेकिन आ, ये भी पता होगा कि क्यों कर रहे हैं इन चीज़ों को यूज़, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसमें लेंसेज प्रेजेंट होते हैं। तो लेंसेज कहाँ कहाँ हम देख चुके हैं वो मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। अब बारी आती है क्या हमारे spherical lenses को पढ़ने की। ये कुछ टाइप्स हैं जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, double convex, plano concave, convex, converging, ठीक है, डबल कॉनकेव, प्लेनो कॉन्वेक्स, ये वही वाले एग्जाम्पल्स हैं जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है। चलो अब इसके बाद में spherical lenses जो होते हैं वो जो हमें पढ़ने हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक कॉनकेव और एक कॉन्वेक्स, ठीक है। अब एक ज़रा बात बताओ, मैं स्फेरिकल मिरर्स को स्फेरिकल बोल क्यों रही हूँ? मैं इसलिए बोल रही हूँ बच्चों स्फेरिकल मिरर्स को स्फेरिकल, सॉरी spherical lenses को spherical lenses क्यों? क्योंकि वो बने होते हैं कैसे? दो स्फीयर से। इस चीज़ को समझना बच्चों बहुत ज़रूरी है कि क्यों मैं आपको पढ़ा रही हूँ कि स्फेरिकल लेंस जो होते हैं वो दो स्फीयर से बने होते हैं, क्योंकि जब हम इन लेंसेज के कंपोनेंट्स की बात करेंगे ना, ये चीज़ आपको वहाँ पे समझ में आएगी। जैसे कि मैंने बोला कि सपोज मेरे पास क्या है, एक कॉन्वेक्स लेंस है, ये क्या है, एक डबल कॉन्वेक्स, डबल नहीं बोलेंगे हम बार बार, सिंपल क्या बोलेंगे, ये क्या है बच्चों, एक है हमारे पास कॉन्वेक्स लेंस। अब जरा आप मुझे ये बताओ कि इस कॉन्वेक्स लेंस के कितने स्फेरिकल सरफेसेस हैं, इस कॉन्वेक्स लेंस के कितने स्फेरिकल सरफेसेस हैं? तो अगर आप बोलोगे एक तो वो हो जाएगा आंसर गलत। आपका आंसर होना चाहिए क्या, दो। ये जो स्फेरिकल लेंस है भैया, इसमें दो स्फेरिकल सरफेसेस हैं। यकीन नहीं होता तो देख लेते हैं।
इस वाला जो, ये वाला जो सरफेस है हमारे लेंस का, उससे हम बना देते हैं क्या, एक स्फीयर, ये बन गया। अब ये वाला जो सरफेस है हमारे लेंस का, उससे भी हम बना देते हैं क्या, एक और स्फीयर। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि मेरे कॉन्वेक्स लेंस से दो स्फीयर्स बन रहे हैं। मेरे कॉन्वेक्स लेंस से बच्चों कितने स्फीयर्स बन रहे हैं, दो स्फीयर्स बन रहे हैं। इसीलिए तो मैंने आपको बोला कि भाई जो कॉन्वेक्स लेंस होता है ना, उसके पास दो स्फेरिकल सरफेसेस होते हैं। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि अगर कॉन्वेक्स लेंस के दो स्फेरिकल सरफेसेस हैं तो कॉन्वेक्स मिरर के कितने स्फेरिकल सरफेसेस होंगे? जैसे मैंने दो स्फीयर्स बना के दिखाए हैं, वैसे ही आप कॉन्वेक्स मिरर के भी केस में बना के देख लो। ये रहा क्या अपना कॉन्वेक्स मिरर। अब इस कॉन्वेक्स मिरर के कितने स्फेरिकल सरफेसेस हैं, तो एक काम करो ना, एक ये स्फीयर बना करके देख लो। एक कॉन्केव मिरर से आपके पास एक ही स्फीयर बना, तो यानी कि इसका मतलब क्या हुआ कि आपके पास जो कॉन्वेक्स मिरर है उसके पास एक ही स्फेरिकल सरफेस है। सिमिलरली यही चीज फॉलो होती है कॉन्केव मिरर के लिए भी। कॉन्केव मिरर से भी आप क्या कर सकते हो, कॉन्केव मिरर से भी आप जो है ना सिर्फ एक ही स्फीयर बना सकते हो। यानी कि आपके कॉन्केव मिरर के पास भी क्या होता है, केवल एक ही स्फेरिकल सरफेस होता है, यानी कि आप वो एक ही स्फीयर से बना होता है। लेकिन अगर हम बात करें कि इसकी कॉन्वेक्स और इनफैक्ट किसकी, कॉन्केव लेंस की, ठीक है, कॉन्वेक्स लेंस हो गया, कॉन्केव लेंस की भी देख लो। कॉन्केव लेंस के भी क्या होते हैं, दो स्फेरिकल सरफेसेस होते हैं। क्यों? क्योंकि वो दो स्फीयर से बनी होती है। कैसे? ये वाला जो सरफेस है, ये वाला, ये क्या करेगा, ये भी एक स्फीयर बनाएगा, और ये वाला जो कर्व्ड सरफेस है, स्फेरिकल सरफेस है, वो भी क्या करेगा, एक स्फीयर बनाएगा। यानी कि मेरा हर एक लेंस दो स्फेरिकल, मेरा हर एक लेंस दो स्फीयर बना रहा है। या आप ये भी बोल सकते हो कि हर एक लेंस जो है ना वो दो स्फीयर से बने हुए हैं। ऑब्वियसली बात है, एक स्फीयर दो स्फेरिकल सरफेसेस से तो बना नहीं सकता, ठीक है। एक इधर देखो, ये जो ग्रीन कलर से आपको दिख रहा है, ये जो ग्रीन वाला जो स्फेरिकल सरफेस है, ये किसने बनाया है, ये ग्रीन वाले स्फीयर ने। और ये जो ब्लू वाला स्फेरिकल सरफेस है, ये किसने बनाया है, ये बनाया है ब्लू वाले स्फीयर ने। यानी कि हमारे जो लेंस होते हैं बच्चों, उनको हम spherical लेंस क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि वो बने होते हैं किसके साथ, स्फीयर के साथ, स्फीयर से बने होते हैं। जो कॉन्वेक्स लेंस होगा वो भी कितने, उसके भी कितने स्फेरिकल सरफेसेस होंगे, दो। क्यों? क्योंकि वो दो अलग अलग स्फीयर से मिलके बना हुआ है। सिमिलरली एक जो कॉन्केव लेंस होगा वो भी कैसा होगा, एक स्फेरिकल लेंस होगा। क्यों? क्योंकि वो दो अलग अलग स्फीयर से बना है। कभी भी एक स्फीयर दो स्फेरिकल सरफेसेस नहीं बना सकता, है ना। ये वाला जो स्फेरिकल सरफेस है हमारे कॉन्केव मिरर, कॉन्केव लेंस का, उसको किसने बनाया है, ये वाले स्फीयर ने। ये वाला जो सरफेस है ये किसने बनाया है, ये वाले स्फीयर ने।
आपको आ रही है बात समझ में कि spherical Lenses जो हम पढ़ रहे हैं, कॉन्वेक्स और कॉन्केव लेंस, इन दोनों की क्या होते हैं, दो दो स्फेरिकल सरफेसेस होते हैं। क्यों दो स्फेरिकल सरफेसेस होते हैं? क्योंकि हर एक सरफेस क्या बना रहा है, दो स्फीयर बना रहा है, यानी कि आप बोल सकते हो कि दो स्फीयर बना करके एक स्फेरिकल लेंस बनती है। आई चीज आपको समझ में? I hope ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। इसका क्या सिग्निफिकेंस है ये हम पढ़ेंगे, ये हमें पता चलेगा कब, जब हम पढ़ेंगे कंपोनेंट्स को। Spherical Lenses के भी कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे कि स्फेरिकल मिरर्स के हो रहे थे, तो जब हम उन कंपोनेंट्स को पढ़ेंगे तब आपको ये चीज़ समझ में आएगी। तो अब ज़रा भाई डेफिनेशन देख लेते हैं, थ्योरी देख लेते हैं। स्फेरिकल लेंस क्या है भाई? पीस होता है ट्रांसपेरेंट रिफ्रैक्टिंग मटेरियल मटेरियल का, usually glass, which is bounded by two surfaces. Often both the surface of lens are sphericals. दोनों ही सरफेसेस कैसी होती हैं भाई? स्फेरिकल होती हैं। Spherical Lenses दो टाइप के होते हैं, एक होता है कॉन्वेक्स और एक होता है कॉन्केव। कॉन्वेक्स को हम क्या कहते हैं? कन्वर्जिंग कहते हैं, और कॉन्केव को हम क्या कहते हैं भाई? डाइवर्जिंग कहते हैं। जब हम इनसे बनने वाले रे डायग्राम्स पढ़ेंगे तब आपको ये कन्वर्जिंग और डाइवर्जिंग का रोल समझ में आएगा कि क्यों हमने कॉन्वेक्स को कन्वर्जिंग बोला है, क्यों हमने कॉन्केव को डाइवर्जिंग बोला है। ये दोनों चीजें आपको स्फेरिकल मिरर्स के अपोजिट नहीं लग रही हैं। कॉन्केव को हम स्फेरिकल मिरर्स के केस में कहते थे कि कैसी होती है, कन्वर्जिंग हो रही है, लेकिन यहाँ पे हम कॉन्वेक्स लेंस को कन्वर्जिंग कह रहे हैं, और यहाँ पे जो कॉन्केव लेंस है उसको हम क्या कह रहे हैं, डाइवर्जिंग कह रहे हैं, और मिरर के केस में जो कॉन्वेक्स मिरर होता था उसको हम कहते हैं डाइवर्जिंग। समझने वाली बात है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो भाई जो कॉन्वेक्स लेंस होता है, जिसको हम कन्वर्जिंग लेंस भी बोलते हैं, ये कैसा होता है भाई? ये अच्छा खाते पीते घर का होता है। क्यों? क्योंकि ये सेंटर से कैसा होता है, थिक होता है, और एजेस पे जाके क्या हो जाता है, पतला हो जाता है। तो कॉन्वेक्स लेंस कैसा है बच्चों? खाते पीते घर का है, सेंटर में थिक होगा और एजेस पे जाकर के पतला हो जाएगा, थिन हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद में टू सरफेसेस होते हैं, P Q binding the lens are convex, that is bulging out. A convex lens is called converging lens because it converges the ray of light. भाई ये वाले पॉइंट को तो हम तब देखेंगे जब हम इसके रे डायग्राम पढ़ेंगे, ठीक है। चलो कॉन्वेक्स लेंस समझ में आया। एक होता है क्या कॉन्केव लेंस। कॉन्केव लेंस क्या होता है? ये थोड़ा सा डाइटिंग करता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि देखो ना सेंटर में कैसा है, पतला है, एजेस पे जाकर के ये मोटा हो जाता है, लेकिन सेंटर में कैसा है, ये पतला है। तो कॉन्वेक्स लेंस कैसा है भाई, खाते पीते घर का है, और कॉन्केव लेंस कैसा है, डाइटिंग कर रहा है, बीच में पतला है, एजेस पे जाकर के मोटा हो जाता है। आई बात आपको समझ में? और कॉन्केव लेंस को हम क्या कहते हैं भाई, इसको हम कहते हैं डाइवर्जिंग लेंस। ये जब हम रे डायग्राम्स पढ़ेंगे ना तो चिंता की बात नहीं है, वहां पे देख लेंगे। आ रही है आपको चीजें समझ में?
अब क्या है, देखो इस सेशन में वैसे तो मैंने टारगेट फिक्स किया था कि इस सेशन में हम पढ़ेंगे स्फेरिकल, सबसे पहले लेंसेज पढ़ेंगे, फिर spherical lenses पढ़ेंगे और फिर उसके कंपोनेंट्स भी पढ़ लेंगे, है ना। लेकिन क्या थोड़ा सा टाइम लग गया है, हमने लेंसेज पढ़ लिया है, spherical lenses पढ़ लिया है। एक काम करते हैं, कंपोनेंट्स को हम पढ़ते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तो इस लेक्चर के लिए बच्चों इतना ही, हम बात करेंगे, हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक आप क्या करो, हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है ना Magnet Brains डॉट कॉम, उसे विजिट कर लो, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, प्लेलिस्ट में साथ ही साथ सभी टॉपिक्स के वहाँ पे आपको नोट्स भी होंगे available. So do visit our official website Magnet Brains dot com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.